Hello students, कैसी हैं आप सभी? I hope आप से बेची हूँगे अपने घर पर सुरक्षित होंगी मैं जोती हैं आप सभी गास्वागत करती हूँ आपके अपने डिव चैनल चन्वानी क्लासेज में जहाँ पर हम पढ़ते हैं ग्रेजुएशन के लिए Physics, Chemistry and Maths आज के इस क्लास में डिसकस करेंगी B.A.C. 3rd Semnistory की Maths की First Book Algebra की कुछ Important Questions जो के आपके एक्जाम में mostly पूछे जाते हैं और ये वीडियो सिर्थ किसी एक उनिवस्टी के लिए नहीं है, ये सभी उनिवस्टी के लिए है तो आप में से जिन भी स्ट्रेंट स्केप तक एक्जाम्स नहीं हुए हैं उन सभी के लिए वीडियो काफी हैपफुल होने वादी है Already मैंने Important Questions 3 से आपको प्रोवाइड कराई भी है जिसमें की First Book and Second Book दोनों की Important Questions जो की Last 6 Years में पूछे गए Questions हैं वो सभी मैंने आपको डिटेल में लिख करके बता ही हुए क्योंकि अबंसोल नहीं आ रहे हैं New Education Policy के अकॉर्डिंज आपके एक्जाम्स हो रहे हैं तो इस चेकर में आपको प्रीवेस एर Questions चूज करने में काफी ज़ादा Difficulty हो रही है तो इसी लिए मैंने आपको पहले से ही Last 5-6 Years में आई वे जो भी Questions, Examples है, Definitions है वो अल्रेडी प्रोवाइड कराई हुई है टेलिग्राम पे आपने से जिन्हें स्ट्रेंट से नहीं देख नहीं देख लिशेगा ठीक है इस वीडियो में भी हम बहुत ही सारे जादा नहीं, टॉटल 15 Questions हैं उनमें आप टॉपिक और Questions दोनों include करके मान सकते हो कि अगर आप इन 15 को अपने अच्छे से cover कर लेते हो तो 100% guarantee है कि आपका exam में इनमें से कोई ना कोई Questions जरूर लग जाएगा और जरूरी नहीं है, कोई ना कोई आपके हो सकता है, 4-5 questions इन 15 के अंदर से ही आजाए यानि कि अगर आपने ये question complete कर दिया जो मैं आपको बता ली हूँ तो आप मान कि चलिए आपकी first book algebra से जितना portion आएगा उसमें से आपकी passing marks easily आप ला सकते हो fail होने का chance ही नहीं बचेगा सिर्फ इन topics को अगर आप अच्छे से कवर कर लो तो चलिए PC के साथ में वीडियो को स्टार्ट करते हैं चलिए का first book है आपकी alzabra and alzabra में अगर बात करें section की तो first book में two sections है first section में eight chapters and second section में दो chapters है जिसमें से कि जो second chapter है ancient mathematics वाला वो मैंने आपको बता दिया कि वो आपको करने की need नहीं हो से questions आपके नहीं पूछे जाते हैं तो total अगर हम बात करें कुल मिलाकर की nine chapters है जिनको आपको पढ़ना होता है है ना उनमें से भी first chapter आपका ऐसा जिससे exam में बहुत कम questions पूछने के chances होते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लेगे तो पहले ही बोले हैं वीडियो को लाइक कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर देना और चैनल को सब्स्राइब जरू कर देना ताकि ऐसी ही और helpful वीडियो आपको मिलती रही तो देखेगा first question है chapter है आपका group ग्रूप वाले chapter से कौन-कौन से questions आ सकते हैं तो देखो first अगर बात करें इसमें मैंने आपको कुछ definitions लिखाई हूँ है इसलिए definition आपको कोई भी ने छोड़नी चार से पास definition है इसलिए आप कर सकते हो उसके बाद में इसलिए जो टॉपिक है second जो question बनता है वो बनता है कुछ इस टाइप का स्क्रीन पर आप देख सकते हो कि the set of all positive rational numbers forms an abelian group under the composition defined by this अब देखो इस question में तो आपसे set किसका देदिया all positive rational numbers का और composition को किसमें define किया इस टाइप B is equals to ab by 2 बट इस टाइप के और भी questions बन सकते हैं जैसे कि आपको set कोई और देदे और जो composition देखो किसी और term में define कर दे तो यह तो question put up करने वाले के उपर है बट अगर आपको एक बार method clear हो गया तो questions तो होंगे तो सारे उसी तरीके से न तो यह method करने के question मैंने हां पर लिखा है question भी important है और इस type के और भी जो तीन चार questions जैसे कि एक question क्या है ab upon में 3 दे दिया एक इससे थोड़ा सा different है एक और है तो एक कुल मिलागर के इस type के चार से पांच questions है तो अगर आप पर यह आ गए तो जो वैसे simple questions होंगे वह आप खुद ही कर लोगे क्योंकि जब आपको properties आजाएंगे लगानी तो question आपको कुछ भी कहते कि show that the set of these and these are former group तो आप easily उसको बना सकते हो ठीक है question को solve कर सकते है आपको properties याद दोनी चाहिए तो question अगर एक आप कर लेते हो तो इस पे based बागी के सभी questions आप easily कर लोगे तो इसी में आपका first second exercise क्या हो जाएंगी complete हो जाएंगी उसके बाद में इसी में आती है general properties of group group की कुछ properties होती जैसे की uniqueness of identity यानि कि जो भी set होगा उसका क्या होगा identity element होगा वो unique होगा सिर्फ एक identity element exist करेगा उसके जैसा कोई or नहीं होगा same ऐसी है uniqueness of inverse यानि कि हर एक element क्या रखता है अपना खुद का inverse रखता है और उसके जैसा कोई भी other inverse उसका नहीं होगा पूरे set में तो यह क्या होती है uniqueness of inverse की property इसी type से एक property है कि A B का inverse किसके equal होगा B inverse into A inverse के equal होगा तो यह 3-4 properties ऐसी है जो कि mostly आपके exam में पूछे जाती है इसलिए आपको यह 100% याद रखनी है ठीक है उसके बाद में बात करते हैं fourth question की and that's the very most important question कि the order of the element A and X inverse AX are the same where A, X are any two elements of a group यह आपकी theorem है जो कि exam में काफी times पूछी गई और सभी university के लिए important है तो इसको भी आपको अच्छे से cover कर लेना है अगर आप इस वाले chapter का यह जो मैंने आपको चार questions बताई है इन चारों questions को आप अच्छे से cover कर लेते हो तो यह मांगे चलिए ग्रूप में से अगर आएगा तो इसमें से आपके कुछ ना कुछ questions लगने की possibility बहुत जादा है mostly यह questions आप से पूछे जा चुके हैं उतके बाद में chapter आता है next आपका permutation group permutation group क्या है देखो यह वाला chapter आपका इतना easy है इतना easy कि अगर आपने एक दिन में one hour का time देया ना तो उस one hour में इस chapter की जितनी भी definitions है जितने भी questions है आप सभी को easily cover कर सकते हो बिना किसी tension बिना किसी problem के and guarantee है कि हर एक question आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आएगा वीडियो का link i button में मिल रहा है अगर आपने अभी तब वीडियो नहीं देखी है permutation group के और कहीं से भी यह वाला chapter नहीं करा है तो इस वीडियो से आप easily कर सकते हो आपको हर एक चीज़ बिल्कुल clearly बताई हुई है and guarantee देती हूँ कि आपको one hour के अंदर अंदर आपको यह वाल one hour of group तो देक को उच्छा इसमें सबसे पहले to definitions आपको लिखाई थी मैंने कौन काुंसी हमम आइसमॉर्फिस्म इपी मॉर्फिस्म अ्डॉमॉर्फिस्म इसी टैप्से में आपको तीन डैफिनीशन्स लिखाई तो definitions इसकी काफी जाद है इंपरेंट है च्छोंकि आपसे very short या शोर्ट में शोर्टनाट के थूँ आप से पूछ ली जाती है तो डेफिनेशन तो आप इसली लेर्न कर सकते हैं उसमें तो कोई है नहीं कि सब ग्रूप कोसेट्स एंड लग्रांजेज थियोरम इसमें से देखो यह वाला टॉपिक तो आप हटाई दो लग्रांजेज थियोरम और केलेज थियोरम का स्टेट्मेंट और पूफ वह तो अचा काफी काफी जादा मौस्ट इंपर्टेंट है और कई जुतने भी एक्जाम अब तक जिन दिस ट्रेंट्स के हो गई हैं उन में कॉश्ण देखने के लिए भी मिला है लग्रांजेज थियोरम का तो इसी लिए लग्रांजे थियोरम और केलेज थियोरम दोनों का प्रूफ एंड स्टेट्मेंट दोनों आपको अपने अच्छे से कवर करके रखने हैं उसके बाद में definitions है तो subgroup की definition, cosets की definition ये भी आपको अपने अच्छे से cover कर लेनी है, ठीक है? उसके बाद में बात करें इस chapter की important theorems की कि कौन-कौन से theorems important है तो एक तो first theorem है a necessary and sufficient condition for a non-empty subset H of a group G to be a subgroup is that A belongs to H, B belongs to H implies that A B का inverse भी belong करेगा H को where B inverse is the inverse of B in G तो ये भी आपकी काफी काफी जादा most important theorem है जो कि आपकी previous year में कई बाद 5 साल universities में पूछी जाच चुकी है इसके बाद में next theorem अगर आप देखो, तो next theorem है कि if H1 and H2 are two subgroups of a group G, then H1 intersection H2 is also a subgroup of G ये मैंने आपको कराते time भी बताता है कि काफी जादा important theorem है ये तो आप पोई अच्छे से अपनी कबार करके रखनी है ठीक है लाज्च अगर बात करें इस chapter की theorem की तो वो है the union of two subgroups is not necessarily a subgroup यानि कि दो subgroup का अगर union करेंगे तो जबूरी नहीं है कि वो भी कैसा हो एक subgroup ही हो ये भी आपके काफी जादा important theorem है तो ये भी आपको अपनी अंच्छे से याद रखनी है इस chapter में आपको इतना ही करना है बाकी कुछ भी करने की ज़ूरत नहीं है तीन आपको मैंने important theorem बता दी बाकी दो definitions है और दो तो आपकी जो long theorem है जिक का statement और proof दोनों ही important है वो लेगरांजयों के लिए इस theorem है clear उसके बाद में next chapter अधर अच्छा साइक्लिक ग्रूप से भी आपके तीन topic important है एक तो cyclic group की definition और दो इसमिक होरम से कौन कौन सी every cyclic group is an abilion group and next इसमिक होरम है every subgroup or cyclic group is cyclic तो ये दो important and theorem से जो कि आपको इस chapter से cover कर लेनी है बात करें लास्ट के टूट chapters की यानिक एक हो गया normal subgroup एक हो गया आपका rings and एक हो गया subrings so बचले को दोनों की दोनों जो chapters है एक तो subgroup normal subgroup वाला एक ring का and उसके बाद में chapter है subrings and idols तो जो chapter है ring वो ही connected है किसे subrings and idols से अगर आप ring अच्छे से complete कर लेते हो ग्रूप अगर आपने पहले complete कर लिया तो ring में दिक्कत नहीं आएगी ring की properties कुछ को similar है किसकी तरह subrings की तरह तो अगर rings आपने complete करें फिर आपको subrings easy लगने लगेगा clear इतनी बाद तो इसलिए जो subrings and idols वाला chapter और जो rings वाला chapter दोनों आपस में connected है दोनों में sufficient से ही topics मैंने कराए हुए चाहिए examples हैं, theorems हैं या questions हैं जो कि previous year में पूछे गए हैं इसलिए मैं आपको recommend करूँगी कि ये तीनो chapters नॉर्मल subgroup, rings and subrings and idols तीनों के तीनों chapters में से आपको जितना भी मैंने करा दिया है वो सारा आपको अपना 100% complete करना है उसकी अच्छे से आपको तयारी कर लेनी है इस से बाहर आपका इस book से कुछ भी नहीं आने वाला है मतलब जो questions आपको कराएं वैसे तो वो सभी आपको कर नहीं है बट अगर हम important important questions की बात करें जो कि mostly पूछे गए है कुछ साल में सभी उनिवस्टी के लिए तो conclusion निकल के आता है इन 15 topics and questions का तो अगर आप इनको complete कर लेते हैं तो बैक के चांस तो खतम हो जाएंगे almost बाकि इससे जादा जितना आप कर सकते हैं उतना आपके लिए जादा benefit होगा ठीक है तो एक छोटी सी वीडियो आपके लिए लिए कर किया दी ताकि जिनके भी exams हैं उन सभी का revision हो सकी और अगर आप सभी ने अभी तक टेलिग्राम चैनल जो इन नहीं कीजे किया है तो कर लीचे का टेलिग्राम चैनल लेम है जन्वानी classes वहाँ पर मैं इसकी as it is period प्राल दूनी जो भी questions topics में आपको बताए है अगर आपकी preparation complete हो चुकी है maths की तो आप एक बार इसको as a test के through देके देखी अगर आपके marks अच्छे आते हैं तो इट मेंस आपकी तयारी है कुछ percent यानि कि आप मान के चल सकते हो आपकी 90% तयारी complete है first book के और 10% आप यह वीडियो सभी uploaded है already first book algebra की भी and second book mathematical methods की भी तो अगर आपने कहीं और से पढ़ा है तो इन topics का revision कर लीजूएगा यहां से पढ़ा है तो आपको जितना भी करा दिया हूँ सभी का अच्छे से revision करके इस paper को as a test के तोर पे आप करके देखीएगा marks अच्छे आते हैं तो समझ लेना तयारी मोहस्तली आपकी क्या है बहुत अच्छी है ठीक है तो इस वीडियो में बस इतना ही आई होप कि अब आपको कोई भी दिक्कत ना आए इतने टॉपिक तो अट लिस्ट आप कवर करी सकते हो वैसे भी आप बोलते हो थी इतनी टॉफ बुक है इतनी टॉफ बुक है लैंग्वेज ही लैंग्वेज है थ्योड़ी थ्योड़ी है समझ में नहीं आरा क्या करें तो इतना का इंजरी इतना effort तो आपको भी डालना बागी इस वीडियो में बस इतना ही मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए घर पर है ये सुरक्षित रहिए धन्यवाद